फ्रेंड, मैं जिस बुक की समरी पेश करने जा रहा हूँ उस बुक का नाम है the twenty one success secrets of millionaires by Brian Tracy. Brian Tracy sir की अगर मैं बात करूं, एक well known international motivational speaker हैं, एक ऑथर हैं, बहुत सारी बुक्स वो ऑलरेडी लिख चुके हैं और उनको सेल्स गुरु भी कहा जाता है। तो उनके अकॉर्डिंग टू ये वो 21 बातें हैं, ये वो 21 पॉइंट हैं, इनको स्किल कह लीजिए। अगर हमारे अंदर ये चीज़ें पाई जाएं तो एक ऑर्डिनरी पर्सन भी जो है लाइफ में अमीर बन सकता है, रिच बन सकता है। तो दोस्तों जानते हैं वो कौन सी बातें हैं, अगर हम इनको डेवलप करें तो हम भी अमीर बन सकते हैं। नंबर वन, उनके अकॉर्डिंग टू अगर आप फाइनेंशियली रिच होना चाहते हैं तो जो सबसे पहला सीक्रेट है that is dream big dreams. आप बड़े सपने लीजिए, बड़ा सोचिए, बड़ा सोचने से डरिए मत। अगर आप बड़ा सोचेंगे तो तभी दोस्तों आप कुछ एक्शन लेने के बारे में सोचेंगे, एक्शन लेंगे तो वो चीज़ें आपके साथ हो सकती हैं। तो नंबर वन जो Success सीक्रेट है दैट इज़ आप बड़ा सोचें, ये पहला स्टेप है अगर आप भी ज़िंदगी में अमीर बनना चाहते हैं, Brian Tracy sir के अकॉर्डिंग टू दोस्तों, क्योंकि उनकी ये जो स्टडीज़ हैं दोस्तों, उन्होंने बहुत सारी बुक्स पढ़ी हैं, वो बड़े ही प्रोफेशनली हाईली स्किल्ड पर्सन हैं, उसके बेसिस पे उन्होंने ये बुक लिखी है इतनी सारी रिसर्च के बाद। तो ये पहली जो स्किल उन्होंने, पहला जो सीक्रेट बताया है दैट इज़ कि हम बड़ा सोचें। दूसरा वो कहते हैं अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आप जो भी हासिल करना चाहते हैं अपनी लाइफ में, आपकी एक प्रॉपर दिशा होनी चाहिए, एक सही डायरेक्शन होनी चाहिए उस चीज़ को हासिल करने के लिए। अगर आप सही डायरेक्शन में चलेंगे तो आप चीज़ों को कम टाइम में अचीव कर सकते हैं। लाइक उनके अकॉर्डिंग टू जैसे आपका रिटर्न में गोल होना चाहिए। मान लीजिए आपके हाथ में दोस्तों एक बीज है, वो बहुत अच्छा बीज है, लेकिन जब तक अगर आप उसको मिट्टी में नहीं लगाओगे वो कभी पैदा ही नहीं होगा। सेम है दोस्तों, हर आदमी लाइफ में कुछ ना कुछ चाहता है, बड़ा चाहता है, लेकिन वो सिर्फ चाहता ही है। उनके according to think on paper, आपके जो गोल्स हैं वो रिटर्न में होने चाहिए। तो यहाँ पर उन्होंने जो गोल्स को अचीव करने का एक मेथड बताया है, सेवन स्टेप फार्मूला है। अगर हम इन सेवन स्टेप्स को फॉलो करें तो हम अमीर बन सकते हैं। हमारे जो भी गोल्स हैं, हमारे फाइनेंशियल गोल्स को हम कम टाइम में अगर चाहें तो हम उनको अचीव कर सकते हैं। तो दोस्तों जानते हैं ये सेवन स्टेप फार्मूला क्या है। ये हमारी सही डायरेक्शन, हमारी सही दिशा की बदौलत ही हम इन चीज़ों को हासिल कर सकते हैं। तो उनके अकॉर्डिंग टू नंबर वन, पहले तो हम ये डिसाइड करें कि हम चाहते क्या हैं। अगर हमारा फाइनेंशियल गोल है तो अगर हम कितनी इनकम चाहते हैं मंथली, वो एक क्लियर कट पेपर पे रिटर्न में हमारे पास होनी चाहिए। ये very very important, think on paper.
अदरवाइज दोस्तों वेस्टेज ऑफ टाइम है अगर हम पेपर पे नहीं कर रहे हैं, जस्ट एक विश है। उसके बाद दोस्तों उनके अकॉर्डिंग टू सेकंड स्टेप क्या जो है वो है कि आप जो चाहते हो उसके रीजंस लिखिए। कोशिश कीजिए 10 से 20 रीजंस लिखिए वाई आप ये क्यों चाहते हैं। अगर एक पर्सन मंथली फॉर एग्जांपल अच्छी ज़्यादा इनकम चाहता है तो क्यों चाहता है, वाई, आपके रीजंस होने चाहिए एंड थिंक ऑन पेपर, ये बहुत ज़रूरी है। तीसरा स्टेप उनके अकॉर्डिंग टू है set a deadline for each goal. जो भी आपका गोल है उसके लिए एक दोस्तों डेडलाइन सेट कीजिए, अदरवाइज आप चीज़ों को पोस्टपोन करेंगे, डिले करेंगे, हमारे अंदर वो फायर ही पैदा नहीं होगी। इसलिए उनके अकॉर्डिंग टू आपका जो भी गोल है उसके लिए डेडलाइन ज़रूर लिखिए दोस्तों। फोर्थ स्किल जो हमारे अंदर होनी चाहिए, हमने कोई कोई भी गोल अचीव करना है, दैट इज़ हमारे अंदर क्या स्किल्स होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों फोर्थ स्किल की अगर मैं बात करूं, जैसे अभी कोरोना का टाइम चल रहा है तो पहले हम ऑफलाइन वर्क करते थे। अगर आज की डेट में किसी पर्सन के अंदर ऑनलाइन बिजनेस करने की स्किल नहीं है तो शायद वो अपने बिजनेस को उस हाइट पे ना ले जा सके। अगर उसके अंदर ये स्किल नहीं है तो हो सकता है उसको बिजनेस करने में दिक्कत आए। तो इसीलिए आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि जो आपका गोल है उसको हासिल करने के लिए आपके अंदर क्या क्वालिटी, क्या गुण, क्या स्किल होनी चाहिए। ये very very important. And fifth point is आप अपना एक्शन स्टेप डिसाइड कीजिए कि उन चीज़ों को हासिल करने के लिए आप क्या एक्शन लेंगे। ये एक स्टेप एक तरह का एक्शन हो सकता है, दो तरह का हो सकता है, तीन तरह का हो सकता है, कुछ भी हो, लेकिन आपने एक्शन के बारे में सोचना है। सिक्स्थ पॉइंट है आपने इमीडिएटली एक्शन लेना है दोस्तों, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपने सारा कुछ डिसाइड कर लिया, आपने एक्शन स्टेप भी डिसाइड कर लिए, अगर आपने एक्शन नहीं लिया तो कुछ भी नहीं होगा। इसीलिए कहा जाता है nothing happens until we take the action. तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप एक्शन इमीडिएटली लेना शुरू कीजिए। एंड सेवन स्टेप इज आप रोज़ वर्क कीजिए, आपका जो गोल है आप रोज़ उसके रिगार्डिंग अपना एक्शन लीजिए, उसको पोस्टपोन नहीं करना है, डेली वर्क करना है उसके ऊपर। तो ये सेवन स्टेप फार्मूला है। इस फार्मूला की हेल्प से हम अपना कोई भी गोल है दोस्तों उसको कम टाइम में अचीव कर सकते हैं। मीन इस स्किल को यूज़ करके हम भी लाइफ में अमीर बन सकते हैं। दोस्तों दो ही स्किल का जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा, बाकी स्किल जो है मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगा। अगर आपको ये मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो आप चाहो तो इसको लाइक कर सकते हो। आपने अपना वैल्यूएबल टाइम दिया, इस वीडियो को देखा। Thanks for watching.